नमस्कार स्वागत है आपका न्यूज लाउंचर पर मैं हूँ नीलू व्यास अब उत्तर प्रदेश में ऐसे ऐसे वीडियो वाइरल हो रहे हैं जिसको देखकर आप हैरान हो जाएंगे हैरान इसलिए कि बीजेपी के कारेकरताओं पर क्या बीट रही है और योगी आधितिना को साइडलाइन करने का हश्र क्या है अब एक बीजेपी के कारेकरता है वो उनका नाम है उज्वल मिश्रा और विधान सभा के जो उपचुनाव थे उसमें वो घोसी से अपना नामांकन नहीं दाखिल कर पाए थे यह वही उज्वल मिश्रा है जिनका वीडियो काफी वाइ है तो आप चीजों को सुधारने की कोशिश करू दराध हम काकर आप बीजेपी के कारिकरताओं को चुप नहीं करा सकते साथ में वो ये भी कह रहा है क्योंकि एक पटिक्लर टीवी चानल इसको रिकॉर्ड किया इसलिए मैं वो वीडियो दिखा नहीं सकते हूं लेकिन ता पार्टी बनाने की कोशिश करू हमें यानि कि भीजेपी के कारकारताओं को वाजपाई वाली कारिकारणी चाहिए और फिर वो सारे कारेकारताओं की व्यथा को बोलता है। काम किया लेकिन उन सारे बीजेपी के कार्यकरताओं को बाहर निकाल दिया गया साथ में फिर मोधी जी के जीत का भी वो जिक्र करता है उज्वल मिश्रा का जो विडियो है वो कहता है कि मोधी जी वारण असी से डेड़ लाख वोटों से जीते हैं उनको फिर भी वह पिएम बनना चाहते हैं और कारिकरताओं को साइड लाइन कर दिया है तो साथ में बार-बार और कारिकरताओं को मिलने की कोशिश नहीं करते तो यह जो अपनी व्यथा है और इसके पहले भी जो एक विडियो वायरल हुआ था उस वीडियो में भी इसी उज्वल मिश्रा नहीं कहा था कि देखे योगी जी ने 35 लोगों की लिस्ट दी थी कि आप इन लोगों को चुनाव में टिकेट दीजे लेकिन अमिच्छा ने उनकी एक नी सुनी और वो 35 के 35 का टिकेट काट दिया गया अब बीजेपी के कारिकर के ही सामाजी को प्रिटिकल एक्टिवेस दीपक कबीर समय जुड़ रहे हैं दीपक आपका बहुत-बहुत स्वागत है जो पहला सवाल है कि यह उज्वल मिश्रा नाम का जो बीजेपी का कारिकरता है इसका एक वीडियो पहले भी आया और आज एक दूसरा वीडियो जिसम संब्सक्राइब में हो क्या रहा है कि जो बाकि देश के अंदर तो भाती अंता पार्टी सरकार बना रही है तो भाती आंता पार्टी से लुड़े लोग सरकार और सरकार के से फाइदों में लगे हुए हैं यह कई जगे स्टेट लेवल में भी सरकार चल लिए पर उत्तर प्रदेश एक बहुत बड़ा जटका हो गया है और उत्तर प्रदेश का जटका इस तरीके से लग रहा है कि आप जिस प्रदेश में आधा मत तब एक तरीके स जीट सकते हैं या विधायक बन सकते हैं जो भी यही सीज़ए है उनके लिए बहुत परिशानियां पैदा हो गई हैं हर एक विधासवास सीट पर मिनिमम वैसे तो 100 होते हैं आजकल हर आदमी लेकिन 10 तो ऐसे कंडिडेट होते हैं जो टिकट के लिए जो तोड़ कर रहे होते हैं और उनको उमीद होती है एक और उनको लगता कि भारती जन्ता पार्टी के नाम पर जीट जाएंगे को कि आजकल कार्टी नेता अपना जमीनी स्थर पर कुछ नहीं करते हैं बड़े नेताओं के इर्द गर चक्र काटते हैं कि कुछ नहीं हो रहा है पार्टीयों का चुनाओ बहुत केंदरी कृत होता बहुतано on that party के साथ यह दिक्त रहा है क्योंकि भार्ती हंता पार्टी के अंदर अगर भाती अंत्епाषि कि लहर नहीं कर अितारी आ रजनीत के हिसाब से सावान रेतारी के होते हैं कि सीट स pik Right Ma सकती है और क्योंकि उनकी वैचारिक्ता मेल खाती है और अगर समण वैचारिक्ता का मसलब है अगर भात्य इंता पाटी के पक्ष में वेव नहीं है तो वह नहीं जीतेंगे चुनाओ और ऐसे में उनकी चिंताएं बहुत बड़ा कही है कि अगर टिकट भी मिला और चुनाओ नहीं जीते तो अगले पास साल तक वेट करना पड़ेगा और राजनीत सेवा तो है नहीं अब उनको पत चाहिए उनको विधायक बनना है यह जो दिक्कते आ रही है वो परिशानिया पैदा कर रही है कि चुनाओ के दो साल सवा दो साल बागी है मतलब उसके बाद तैयारियां शुरू हो जाती है और उसमें 37 के अमाने 41 लोग सवा सीटों के हारने का मतलब है कि विधाय सवा गई तो यह कारकरताओं के अंदर बहुत उतल फुतल मच गई नहीं लेकिन अगर कारकरता सीधे सीधे मोदी जी को चुनाओती दे रहे हैं और यह वो कारकरता है जो कह रहे हैं कि मोदी जी केवल और केवल देल लाक मोटों से जीते हैं और वो भी उनको जित्वाया गया है तो क्या आप कारिकर्टा यूपी काप जिपी उत्ता प्रदेश के कार करता मोधी, मोधी इसलिए करते थे, या सब ही जगे के करते थे, क्योंकि जब तक मोधी चुनाओ जिताओ आदमी थे, सारे चुनाओ मोधी अपने चेहरे पे लड़े हैं पिछले तीनों चुनाओ, इस तो जब मोधी क्या जादू खतम, तो मोधी क्या आलो चुनाओ चुनाओ नहीं जिता सकते हैं, अब उत्तर प्रदेश में मोधी चुनाओ नहीं जिता सकते हैं, थोड़ी बहुत उमीद बच्ची हुई है, वो योगी जी से बच्ची हुई है, क्योंकि योगी जी का ये इम इतहान नहीं था तो मोधी चुनाओ नहीं जिता पाते जो आदमी अपना चुनाओ रोध हो के जीत पाया हो डिर लाग फोटो से वो चुनाओ के जिताएगा और प्रधान मंत्री बन रहा है तो इसका मतलब उत्रपदेश के लोगों से मोधी का मोध हो गया जो राजीनित को सम कि आलूचना शुरू हो गई यह लेकिन योगी के लिए कितनी बड़ी परेशानी है क्योंकि यह जो कारिकरता है वो योगी के समर्थन में बोल रहे हैं और मोधी के खिलाब बोल रहे हैं तो योगी के लिए कि यह आने वाला चुनाओ उत्तरपदेश का है और आपको ज्या लेकिन विधान सवा में 425 सीटे होती है उसके सवा 415 उसके अलावा तो इसका मतलब है और अभी टिकर टकर डिकलियर नहीं हुए है तो मान लिए तीन चार पांच हजार लोगों के चेहरे पर बिलकुल शिकर आ चुकी है तो जब चार पांच हजार किसी प्रदेश में बोल की प्रदेश की फेल नहीं हुए है योगी विधान सवा चुनाओं में जीत करा हैं और इसमें ये माना गया की जीनोट योगी जीर के बजिखा हो चुकी है मोधी चुना उत्रब्रदेश में नहीं जिता पा रहे हैं यह वे फैक्ट सामने आ गया है इससे देखे दो चार सीट का मसला होता अलग बात थी तीन सीटे ऐसी हैं जिन्नों ने उत्रब्रदेश की विजाज को चार सीटे मान लीज़े बिलकुल क्लियर कर दिया एक सीट आयोध्या की जिसने दिखा दिया कि अगर आयोध्याह हाट सकते हैं तो कोई भी सीट हार सकते हैं दूसी सीट नरेन वोधी क जिसमें नरेंद मोधी जिसके लिए पूरा देश का मीडिया देश के सारे विधायक मंत्री सब जूझे थे वो किसी तरह हाथ पर जोड़के डेर लाख वोटों से बीतने का मतलब है वो सीथ हाज चुते हैं की सीथ मौधी की सबसे चाहती अमिठी की सीथ में जिस तरह से धस्त हुएं और चौथी शीट लखीमोर में जो मोधी ने इस्तीवा नहीं लिया ता टेनी टेनी एक बहुबली है, एक माफिया के रूप में उसकी इमेज है, एक दबंग के रूप में इमेज है, कितना बड़ा कांड करने के बाद, किसानों के खिलाफ कांड करने के बाद, कोई हिंदू-मस्लिम एजेंडा नहीं था, उसके बाद भी मोदी जी ने सीफा नहीं लिया दिबेश की वजे से प्रेदानमंत्री बने हैं दिल्ली बउजेसे दंडरबावु नाइडू की वज़े से और भीहार्की वज़े लौटि अपने दुरानमंत्री नहीं वच्छा तो बिल्कुल नहीं बने कि उनको फिर स्टेशन निकले का उनको लग रहा है उत्तर प्रदेश के अंदर जो लोग सालों से बारती द्टा पार्टी में काम करते थे मोधी के कंप्रोमाइजे जिदिया अब बताईए जितन प्रिसाद कौन थे जो कॉंग्रेस का लीटर रहा हो, कॉंग्रेस में मंतर बन रहा हो, सांसा दरा हो, वो बीज़े भी पिये जाके मंतरी बन सकता है, जो जितिन परसाद के खिलाव राजनीत करते थे वो कहां जाएंगे अब, जो तिराते तिस इंधिया जिस तरह से बनते हैं, या कुवर पी एं सकते हैं या तुरंत वो चीजे तो वाकी लोग क्या करेंगे, बहुजन समाज पार्टी से आकर ब्रजेश पार्टक या पे उपमुख्यमंत्री बन सकते हैं, बहुजन समाज पार्टी से आकर उपमुख्यमंत्री बन सकते हैं, बहुत पुरानी बात नहीं है, बहुत पुर होग है क्या उनका गेश है कि है सारे जो कर्यकरता हैं जो की बोलने हैं मुखर उजवल मिश्रा जैसे लोग जूड़ विडियों आज वायर्ल जो रहे हैं क्या उन लोगों की आवाज अब आने वाले दिनों में इतनी तेज हो जाएंगी कि क्या मोधी जी को प्रधान मंत्री के रूप में बदलेगी पार्टी अगर सुर बहुत तेज हो जाएंगे एक कारेकरता अगर खुलकर ये बोने लगेगा कि नहीं भाई मोधी एक पेल प्रधान मंत्री हैं तो फिर क्या होगा इसका असर क्या देखेंगे और क्या योगी रिप्ले कि योगी ने अपने आपको क्यों बदलना होता तो यह सबसे बहुतर मौटा था अब भाती अन्ता पार्टी खत्म होगी बादी अन्ता पार्टी अब में इस्ट्रीम पॉलिटिक से किनारे जाएगी वो कम्जोर होगी तूटे कि अपना अवसान पे हो गिरावाट कि हो जा कि योगी ने अपनी हार एक तरीके से मान ली है क्योंकि जिस तरीके से अमें चाने और मोदी जी ने मिलके खेल किया है तो ऐसे में क्या होगा योगी का क्या भविश है अब कारिकरता खुल के बोलने लगे है अगर बीजेपी का पतन शुरू हो गया है टूतेगी यहाँ से पतन होगा तो योगी क्या करेंगे कि योगी कंशी पड गभाई ची तब तो ठीक है किहें यह चुना ओ यह तो योगी जीतेंगे जीतेंगे मोदी का धखल नहीं है इसले ब sexuality के पास है, मोधी खेमे के लोग जो चाहते होंगे कि योगी दो तब रह चुके हैं, अब हमारा भी नम पर आना चाहिए, यह क्लैस शुरू होगा, यह क्लैस शुरू होगा, कि एक आदमी कब तक हम कब बनेगे, यूपी का जो आने वाला विदान सभा चुनाओ होगा, उसमें मो देश की जनता ने एक दे दिया, मोधी जी को जब वो इतनी बुरी तरह हरा चुकी है, तो वो विदान सभा क्यों छोड़ देगी भाई, जिन मुदों पर हराया, वो खतब नहीं हो जाएंगे, मोधी की सारी चीजह वह इसी ही चल लही है, भाई, मोधी कोई नई चीज नहीं कर दी है मोधी को जिन बुंतों पर हराए गया है तो मोधी के साथ जुड़ने का मतनब है तो बेवकूफ की है यह जरूर है कि उत्तरप्रदेश के चुनाओं में योगी जितना डिटैच होके चुनाओं लड़ेंगे और अगर वो इंडिया एलाइंस से तरपा या अखलेश यादाओं के मुकाबले खड़े होते दिखेंगे और जीतेंगे तो योगी जी को दो तरफ से लड़ना पड़ेगा एक अखलेश यादाओं की समाजवादी पार्टी से भी लड़ेंगे वो या इंडिया एलाइंस से लड़ेंगे और दूसी तरफ गोसी से चुनाओ लड़ना चाहते थेंगांगे जा औव कopingपरमicamente घौसी पर कम फ्रॉमाइस करने जा रहा था उसका ना मांकन नहीं हो पाया निराशा थी निधरी लड़ता देखता अपने आपको थर्सकार रभी नहीं कर पाया घौसी विधान सम्भां बुरी तरह हारे थ जिसकी बहुत चर्चा हुई थी याद होगा गोसी विधान संभा का उब चुनाओं हारने के बाद एक बहुत बड़ी घटना हुई है जो घटना ऊपर से नैचुरल लग रही है लेकिन धीतर भाती जड़ा पार्टी ने अपनी पॉलिसी की तहत उसको एक तरीके से प्रिचा कि मुक्तार अंसारी की डेट को भाती जंता पार्टी ने अपनी उखलब दी के तोर पे पेश किया मतलब कारकरताओं के बीच पे कारकरताओं की जबान यही है कि देखो निप्ता दिया लेकिन उपर से वह एक नैचुरल डेट है कि लाज नहीं हो पाया तमाम मुक्तार अं अंसारी गाजीपूर और मौ यानि घोसी छित्र के नेता थे पूरवांचल के बनारस बनारस पे चुनाव लड़ने जा रहे थे जब आजयराय की वज़े से उन्होंने विड़्ा कर लिया था बनारस गाजीपूर मौ बलिया देवरिया यह पूरा पूरवांचल का गोसी जिसके अंदर आता था मुक्तार अंसारी की मौत के बाद भी गाजीपूर भी हारे घोसी लोग सबाह हारे और आसपास भी चीज़ें हारे तो यानि की लोगों को यह पता चलना है कि अकर इस्थानी इतने बड़े कांड के बाद पहले मुक्तार अंसारी को बहुत प्रिवाइट के रूप में फेश किया गया उसके बाद उसकी मौत हुई अतीक एमध की पूर्वांचल में इलावाद भी पूर्वांचल का बॉर्डर लगता है पहले ही बहुत हो चुकी थी उसकी लेकिन इसके बावजूद अगर बुरी तह से शिकास्त हुई तो जंता को लगडा कि पूर्वांचल में सौफ है भादोनापाटी नीरष शेकर हा रहे हैं चद्रशेकर पिदान मंत्री के लड़के तो पूरवादचल में भाजवाद पास पासन्वें में बहुत समझवादी पाटी ज्वाइन करेंगी लास्ट में लेकिन उसके पहले वो उम्मीद कर रहा है अब एक दो सवाल बस आप से और करूंगी कि योगी अब ऐसे में क्या करेंगी क्योंकि वो भी तो चट-पटाए हुए लग रहे हैं क्योंकि पूरा खेल मोदी और शाह ने खराब कर दिया खुद अपनी रणीती से अब यूपी की जनता को योगी कैसे मूद इखाएंगे नहीं योगी ने बहुत सफाई से अपने आपको इस पूरी लड़ाई से अलग कर लिया है योगी का यह कहना है कि यह लोग सभा की लड़ाई थी मोदी मिश्या जाने मोदी योगी साब हो सकता इसको हवा भी दे रहे हो करें करके द मर्थन से आज बोलते वे नजर आ रहे हैं लगता है पता नहीं लेकिन कई लोग यह आप आए यह चलेंगी योगी जी को अपना प्रिदेश चलाना है उन्होंने अपने आके आफिसर्स की मीटिंग ले रहे हैं या जो भी कर रहे हैं कि प्रिदेश के विकास पर ध्यान दो प्रिदेश के लॉए अर्डर पर ध्यान दो उनके चेहरे पर कोई तनाओ नहीं लेकिन वो भी सब पर भरोसा नहीं कर सकते हैं कि ज़्यादता लोग तो मोधी लौबी के थे अब तक अब जब मोधी की शिकस्त तुई यह तब बिलवला रहे होंगे कुछ लोग परिशान ह नहीं खाती है वो हमिशा क्या हाजरी बजाते हैं अभी को योगी जी को हटा कि किसी को मुख्यमंत्री बना दे कारवायक मंत्री की चेंज आने जा रहा है तो यह सब देखे योगी ऐसी जगे जह हर करफ दीवारों में कान है और उनको भी नहीं मालूम कि उनके साथ कौन है तो बहाती है अन्ता पार्टी इस समय बड़ी अजीबो गरीब देखे सत्ता में जो होता है उसके लिए सव लाब होते हैं तो सव नुकसान होते हैं सत्ता में जो रहता है उसको फाइदा तो बहुत होता है जनता के लिए काम कर सकता है लोगों को उपकृत कर सकता है लेकिन सत्ता चिदने का डर रहता है. जिसके पास सत्ता है उस से चिदने का डर नहीं रहता है. तो योगी जी तो बिलकुल इस समय आकेले होंगे, सोच रहोंगे किसे भरोसा करें या ना करें. उनको अपने 2,2 छाल पूरे करने हैं और अगले चुनाओं की तैयारी करती है यानि कि कुल मिलाक है जो मेरा आखरी सवाल है कि क्या ये उज्वल मिश्रा जैसे लोग अब ये योगी की सेना के रूप में उभरेंगे और मोदी विरोधी जो ये आवाजेंगे तेज होंगी और ये पूरा माहौल एक बार फिर से य दिखा जाए तब ही फाइदा होगा तो क्यों नहीं वो करने की कोशिश करेंगे अपने उपर क्यों ले लेंगे दूसरे की गलती हैं अपने उपर क्यों लेंगे तो यूजल मिश्रा लोग क्यों की बागी हैं तो साहसी हैं तो इंटर्व्यू में बोल देते हैं लेकिन ज् पर बिल्कुल साफ है कि ये लोगसबा की हार मोदीटी की हार है ये लोगसबा की हार हमेशा की हार है और योगी जी इससे बचते हुए नजर आएंगे हालांकि बच नहीं पाएंगे क्योंकि जिसने वोट दिया है उसने भाषपा के खिलाफ वोट दिया तो यह चुनाओ तो मुश्किल है विदान सभा चुनाओ लगबक असंभव है बातिया पार्टी का आप जीत पाना लेकिन कोशिश तो यह उगी करेंगे और मोदी जी का गया तो अब उनको कोई हमदर्दी नहीं विदान सभाब जीते हैं हारें कोई दिक्कत नहीं वो पांच साल अब पांच साल के लिए हो गया उनको मालूम है इंकम्बंसी वोट होता है तो चाहेंगे कि योगी जी हट जाएं उनको कोई दिल्चस्पी नहीं होगी विदान पारी अब योगी के कंदों पर होगी मोदी और अमिश्या हो सकेगा तो इसे डिस्टर्ब करेंगे क्योंकि अगर अगर मालीजा खलेशादों की सरकार आएगी और नेक्स्ट लोगसभा होगा तो तो एंटी इंकम्बंसी पैदा हो सकती है इसलिए उनके लिए जरूरी है य आपको इन सारी चीजों से अलग करें ताकि यूपी में कम से कम वो बीजेपी को बचा पाएं चलिए देखना होगा कि ये बहुत द्रोचक होगा कि किस तरीके से आगे चीज़े बढ़ती है क्योंकि इंडिया अलाइंस यूपी में मजबूत हुआ है समाजवादी पार्ट thank you so much for Johnny thank you